जोब बात करेंगे अज बैंक निफ्टी का जोभी ट्रेड हुआ था और काल के दिन पर मार्केट कैसे बिहेव कर सकते है वो सारे के सारे चीजों के उपर फास्ट अफॉल आज के दिन पर मार्केट कैसे ओपेन होता है आज के दिन पर मार्केट ग्यापाब ओपेन होता है और प्रिवियाज डे का जो हाई था एवाला आपका प्रिवियाज डे का हाई वाला लेवेल है ठीक है जहाँ पर एवाला मार्किंग आपको दिग रहा है यह indicator आपको दीख रहा है, previous day का high वाला indicator है high low का, तो यहाँ पर market open होता है, इसके बात क्या करता है एक छोटी छोटी चीज़, जैसे मैं हमेसा update करता हूँ अब लोगों के सामने जै कैसे आपको trade करना है ठीक, उसी तरीके से आज भी मैंने post कर दिया था, आपको trade कैसे करना है, देखो market open होने के साथ जाथ market is above pdh okay, so look for trap setup यहाँ पर आपको trap setup को देखने के लिए ही मैंने clearly बोल दिया था, तो trap setup कैसे execute होता है और मैं हमेसा जैसे बार-बार वीडियो पर बोलता हूँ यार, यहाँ पर best buyer को ढूड़ो, best buyer यहाँ पर कौन मिला, इस जगा पर देखा जाए जो, देखो, buying होता है तो उपर green candle बनता है, लेकिन यहाँ पर best buyer कौन मिला, यहाँ पर यहाँ था best buyer यह जो candle green वाली है यह जो green candle है यह था यहाँ का best buyer, इस candle जब यहाँ पर बना, तब यहाँ पर एक confidence मिला, बायर का, जो भाई, हाँ एक level के हिसाब से buyer यहाँ पर आया है ठीक है, तो इसी वाज़े से क्या होता है, इसके बाद देखो, market बायर तो मिला, लेकिन अगला candle पर इसको नीचे की तरब धहकल देता है ठीक है, आगले candle पर इसको नीचे की तरब धहकल देता है, और ठीक मैंने इसी level को mark कर लिया था इसी level को mark कर लिया था, और देखो morning वाली trade होती है, मतलब 9 बज़े से लेके 9-15 से लेके 10 बज़े वाली trade अब कभी भी करो तो वहाँ पर आपको किस पे execute करना है, उस पे आपको हमेशा हमेशा आपको 1 minute पे execute करना है, क्योंकि वहाँ पर rix छोटा होती है, और momentum trading वाला setup बनता है, यह सब ज़ेगा पे, ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हो, near about कितना point का rix हम लोगो को देखने के लिए इस level को जैसे भ्रेक किया market ने only and only 15 point का loss है, 15 point का rix है अभी अब देखो 15 point का rix के against पे कितना trade हम लोगो को देखने के लिए मिला कितना points हम लोगो को देखने के लिए मिला near to यहाँ तक एकदम low बनाया था इसने 100 plus point का reward हम लोगो को यहाँ पर देखने के लिए मिल गया, so guys join करो join करो और सिखो, trade ऐसी होता है market जब तक trap नहीं करता है तब तक किसी को अच्छा पैसा बना के नहीं देता है ठीक है, तो अभी 5 minute पे देखेंगे यहाँ पर क्या-क्या setup क्या हुआ और उसके आगे का market में क्या बना तो अभी यहाँ पर अगर आप trade करने जाओगे, हाँ यहाँ पर बना है, कुछ तो दिया है इसने इतना लंबा-लंबा candle बना है लेकिन यहाँ पर risk to reward favorable नहीं है अब अगर ऐसा trade करने जाओगे जहाँ पर आपका risk कितना point का दिख रहा है यहाँ पर risk, वहाँ पर मैंने कितना point के risk पर trade किया 94, 95 point का risk है तो समझ पारे हो, कहाँ 30 point का risk है और कहाँ 94 point का risk है तो इसलिए, जब तक आप जो भी trade कर रहे हो उसमें अगर आपका risk इतना ज़्यादा हो रहा है मतलब, risk अगर आपका limit से बार है तो ही आपका पैसा अगर एक भी trade पे चला जाता है SL हीट हो जाता है घूंके इस trade अगर SL हीट करवा दिया होता तो नाना करते हुए आपका 50-60 point तो यहाँ तक खा जाता पुड़ा तो इसलिए, trade करना है तो risk को minimize करो जितना छोटे risk पे trade ले सकते हो उतना छोटे risk पे trade लो तो उसके बाद यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर मैंने और एक जो यहाँ पर देखेंगे market एक structure बनाता है इस structure को जैसे ही market ने break करता है तो already मैंने यहाँ पर इस चीजों के बारे में भी clearly update दे दिया था यह देखो यहाँ पर जैसे एकदम stocks तो हर दीन update रहता है हमारा ओके तो यहाँ पर मैंने clearly bank nifty का plan बता दिया था कैसे trade करना है और हम लोगों को trade plan कैसे बनाना है ठीके और कौन सा direction पर market move होता तो उसके बारे में details उसको कैसे trade करना है ओभी मैंने clearly बोल दिया था ठीके wait for clean WRC to get proper breakout okay understand so क्यों हमारा trade इतना accurate होता है reason समझ में आ रहा है तो इसलिए देखो इसके बाद market ने जैसे जैसे move करता गया और clearly हम लोगों ने यहाँ पर update करते गए तो near to देखा जाए तो इस basis पर अगर trade हम लोगों ने जो execute किया था उस जगा पर trade हम लोगों को near to मिल गया यहाँ पर अगर इस जगा को मैं marking कर लेता हो आप लोगों के साथ तो यहाँ पर देखेंगे आप लोग near to अगर देखा जाए SL जो मिला हम लोगों को SL मिला यहाँ पर इस सेरिया को जब break करता है market ने SL आया हमारे सामने near to 39, 40 point के आसपास and reward जो देखने के लिए मिला यहाँ से near to 80 point 1 is to 2 के आसपास यहाँ पर भी return हम लोगों को देखने के लिए मिला अभी काल के दीन पर market कैसे behave करेगा उसके बारे मैं properly discuss कर लेते और कैसे market का trend रहेगा movement कैसा होगा वो सारे के सारे चीज हम लोग आभी discuss कर लेते तो जैसे मैं यहाँ पर आचुका हूँ सारे के सारे levels अब लोगों के सामने clear हो रहा है जैसे मैं हमेसा बोलता रहता हूँ अब लोग कभी भी trade करना है तो normal candle पे उसको analyze मत करो analyze के लिए हमेसा हमेसा hack energy candlestick performance को use करो hack energy का structure use करो जिस पर आपको clear noise समझ में आए कहाँ पर noise हो रहा है या फिर कहाँ पर market ने properly breakout करने वाला है space available है ओ सारे के सारी चीज hack energy पे clean हो जाता है properly समझ में आता है ठीक है तो अगर इस चीजों के उपर देखेंगे तो यहाँ पर हम लोगों को तो five minute का हमारा execution होता है five minute पर एक हम लोगों को 15 minute और आवार्ली जोन मिल गया उस जगा पर हम लोगों को और five minute वाला जोन ढूंटके कोई फाइदा नहीं है ठीक है कोई जोरूरत नहीं है जहाँ पर हम लोगों यहां पर तो हम लोगों को मिल चुका है तो इसलिए हम लोगों को फाइब मिनिट वाला जोन की जुरूरत नहीं है अभी प्लैन कैसे बन सकते हैं अभी सपोज काल के दिन पर अगर इस जगा पे मार्केट ओपन होता है इस जगा के आसपास गाप ओपन होता है इसके बाद यह हम लोग एक ट्रैप सेटप को एक्जीक्यूट कर सकते हैं जो यहां तक हम लोगों को फहला टार्गेट और उसके बाद यह रहेगा हमारा पहला टार्गेट और दूसरे बाद यह रहेगा हमारा दूसरा टार्गेट जो दो टार्गेट हम लोगों को मिल सकता है एस पर ट्र उसके बाद ट्रेलिंग के सारे हम लोगों को दूसरा टार्गेट यहां तक मिल सकते एँ होगा पहला एँ होगा दूसरा टार्गेट आपका मार्केट अगर consolidate करके उपर की तरफ जाता है ठीक है अभी अगर मार्केट कल previous day का range में ही open होता है तो no trade at all कोई भी trade नहीं करना है क्यों अभी trade इसलिए नहीं करना है क्योंकि आज का दिन का जो range है वो बहुत छोटा range है यह जो range है तो इस range के अंदर आपको मतलब क्या move होगा कभी उपर जाएगा कैसे नीचे आएगा फिर थोड़ा उपर चला गया और फिर आपने यहां पर trade ले लिया फिर गूम के उससे नीचे आगा तो यहां पर जो move होगा ना complex complex move होगा जिस उप में आप अगर new trader है कोई भी अगर option buying का trader है तो उहां पर clear तरीके से उसको trend नहीं मिलेगा और option decay के वज़े से उसका profit side market उपर जाएगा लेकिन loss पे बैठ जाएगा या फिर एंड इसके बादो नीचे जाने ही पाता है ठीक है मतलब नीचे उसने कोई properly red candle वाना नहीं रहा है मतलब seller का इतना pressure दिखने ही रहा है तो अगर उसने गुमते हुए अपना previous day का लोग को break करके इधर गुम जाता है तो यहां से भी हम लोगो को trap setup दिखने के लिए मिलेगा जिसके लिए आपको पहला target दिख जाएगा यहां से पहला target अगर market इस area को भी cross करता है तो इस area को आप दूसरा target और इस area को आप तीसरा target इस अब से मान सकते है ठीक है तो अभी हो गया तीसरा अभी अगर market काल gap down open होने के साथे साथ, gap down open होने के साथे साथ क्योंकि इस zone पे नीचे भी हमारे सामने space available है अगर यहां पर consolidate करके market नीचे की तरफ break करता है तो इस जगा पे भी हम लोग put का plan बना सकते हैं यहां पर fast target जो रहेगा हमारा इस बाली जो लोग है जो काल के दिन तो इहां पर देखेंगे सारे के सरे सब भी वाली एरिया है तो भी वाली एरिया पे भी आपको फिक्वेशन के साथ properly trade करना पड़ेगा क्योंकि इहां पर भी आपको complex छोड़ा नीचे आएगा उपर जाएगा उपर जाएगा ऐसा वैसा करते हुए नीचे आएगा तो इस निफ्टी पर देखो निफ्टी एक V-Safe का रिकोवरी दिया है काल के दिन पर काल के दिन से आज देखा जाए तो वी से और अगर देखा जाए तो एक इनवाटेड हेड़ेंड सोल्डर मतलब यह नीचे वाला हेड़े एर इनवाटेड है ठीक है तो यह इनवाटेड अगर निफ्टी के बारे में ट्रेड बताया जाए तो आज के दिन पर तो निफ्टी पर कुछ भी नहीं मिला क्योंकि देखा जाए यहाँ पर भी मार्केट ने इतना बड़े रिक्स पेग फिर घुम के उपर गया फिर यहाँ पर मतलब पूरा कॉम्पलेक्स तरीके से में डिसकस करता हूँ फास्ट बाला जो आवली के लेवेल दिखता है वो हमारे सामने 19,574 के आसपास दिखता है ठीके अभी अगर इस लेवेल के उपर मार्केट के पास अच्छा खासा स्पेस है ओके अभी दूसरा बाला अगर यहाँ पर देखा जाए जो परसु के दिन पर जो सापोर्ट उसने बनाया था उस सापोर्ट 19,450 के आसपास 40 से लेगे 50 के आसपास वो सापोर्ट बैटा हुआ है अभी यहाँ पर आवली पर तो दो जोन मिल गया अभी 15 मिनिट पर देखते है 15 मिनिट पर मार्केट जैसे आज इस एरिया के आसपास इसने अच्छा का इसा कॉन्सोलिडेशन बनाया ओके तो आभी हम लोगों के समने क्या क्या अवेलेवल हो गया हम लोगों के समने अवेलेवल हो गया यहाँ पर स्पेस और दोनों जगा पर स्पेस और मार्केट का स्ट्रक्चर मार्केट के स्ट्रक्चर और कहां पर कौन सा साइट पर मार्के trade कर सकता है, ओके, तो अभी यहाँ पर trade का हम plan मना सकते, उसके बारे में अभी discuss कर लेते, जैसे आपको bank nip tp मैंने discuss किया, कैसे बताया मैंने चीजों को, कल, कल के दिन पर अगर market gap up open होता है, इस जगा पर previous day के high के उपर open हुआ, और इसके बाद इसने अगर इहां पर green candle वाना नहीं पर है, छोटी छोटी candle वाना रहे, छोटी छोटी candle वाना के उपर गया, फिर उसके बाद अगर घुम के उसने high का इस range को तोड़ देता है, तो इहां से हम लोग एक put का plan मना सकते, ठीक है, इसके लिए पहला target कौन होगा, इस बाली जो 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 ने, यह हमारा पहला target, और इस बाली जो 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 ने, यह रहगा हमारा दूसरा target, ओके यह हो गया हमारा first trade plan, ओके, अभी अगर काल के दिन पर market, इस जगा पे आसपर, इस जगा, जगा के आसपर अगर आके, इसने consolidate करके, उपर की तरफ अगर breakout भी देता है, ना, तो इस जगा पे भी हम लोगों को एक upper side के तरफ trade मिल सकता है, क्योंकि there is an enough space, good space available है, इस area तक पूरा space available है, तो space बहुत अच्छा matter करता है, जिस बार भी आपको trade करना है, कभी भी आपको trade करना है, trace is, sorry, जो space होता है, space बहुत important part होता है, जहांपर space रहता है, उस पे आप trade को छोड़ो मत, trade को कुछ भी हो जाए, trade को लेने की कोसिस करो, ठीके, तो अभी हो हो गया हमारा दूसरा buying side वाला trade plan, ओके, और दूसरा trap वाला trade plan, अभी suppose काल के दिन पर अगर market gap down open हो जाता है, ठीके, तो as it is, this is a previous week, लोक के आसपास open हो जाता है, एंड इसके बाद market अगर यहां पर consolidate करते हुए, नीचे की तरफ gap down, breakdown देता है, तो यहां से हम लोग इंदर तक एक trade ले सकते है, जो ए रह हो जाएगा हमारा पहला target, ठीक है, अभी अगर काल के दिन पर market इस लोक के आसपास से घुमते हुए trap करता है seller को, तो यहां से भी आप एक buying का plan बना सकते है, जो इसके लिए तब ए हो जाएगा पहला target, इसके उपर अगर market move करता है, तो आप दूसरा target इहां तक भी आपको मिल सकता है, दूसरा target इहां तक भी आपको मिल सकता है दूसरा target, understand समझ में आया कैसे हम लोग का trade plan बनना चाहिए, अभी अगर काल के दिन में बहुत बड़ा gap आप या फिर बहुत बड़ा gap डाउन बन जाता है, लाइक दिस एकदम 200 पॉइंट का निफ्टी गैप, 300 पॉइंट का निफ्टी का गैप हो गया, तो उस में आया, real logical price section क्या होता है, उस पर कैसे हम trade का execution कर सकते हैं, और कैसे मैं करता हूँ, okay, so still अगर आप लोगों ने join नहीं किया, तो join कर लो, telegram channel, link आपको description box पर मिल जायागा, like and share कर दो, दोस्तों लोगों को भी पता चले, trading इतना simple होता है, so thank you and bye bye, keep trading, keep learning and keep following your risk management.